तो मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। आपको भी इसी प्रकार से आ जाना है और सिंपली जो है यूट्यूब को ओपन कर लेना है। और जैसे ही आप यूट्यूब को ओपन करते हैं आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आप अपने जीमेल अकाउंट को यूज कर सकते हैं, जिस भी जीमेल अकाउंट से आप जो है अपना youtube channel बनाना चाहते हैं। तो मुझे बेसिकली इस जीमेल अकाउंट से youtube channel बनाना है, तो मैंने उसको लॉगिन कर रखा है। तो चलिए मैं पासवर्ड डाल के जो है लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं अपना पासवर्ड डालूंगा और एंटर जिसमें पासवर्ड है यहाँ से आप डालेंगे। और अगर आपको पासवर्ड भूल गए हैं तो सो पासवर्ड या फिर फॉरगेट पासवर्ड पे आप जो है अपना पासवर्ड रीसेट भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं डालता हूँ अपना पासवर्ड और लॉगिन करते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ से टाइप करता हूँ अपना पासवर्ड, तो आप भी कर लीजिएगा और स्टेप बाय स्टेप जो है करते जाइएगा। तो मैंने इसे जो है लॉगिन कर लिया है, आप भी इसी प्रकार से लॉगिन कर लीजिएगा। और जैसे ही आप लॉगिन हो जाते हैं सिंपली आपको यहाँ पर जो है लोगो दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कीजिए, क्रिएट चैनल पे क्लिक करिएगा और इस प्रकार से आप जो है यहाँ पर आ जाएंगे। अगर देखिए आपको सबसे पहली चीज़ है दो इस प्रकार के इंटरफेस दिखाई देंगे। और अगर आपको जो आपका जीमेल अकाउंट का नेम है वही नेम अगर इसमें आपको रखना है तब आपको कुछ नहीं करना होगा। सिंपली आप फोर के टैग जहाँ लिखा है जैसे मेरा, उसी प्रकार से उस पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपको चेंज करना है तो सिलेक्ट यूज़र जो कस्टमर नेम है उस पर आप क्लिक करेंगे कस्टम नेम पर और आप अपना नेम चेंज कर पाएंगे। तो मुझे जो है चेंज नहीं करना, तो सिलेक्ट पर क्लिक किया और इस प्रकार से आप जो है आ जाएंगे। जैसे आप यहाँ पर आते हैं आपका चैनल है ऑलमोस्ट जो है कंप्लीट हो चुका है और अब आपको कुछ जो है सेटिंग्स हैं वो जो है करनी होती हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इस प्रकार की विंडोज़ खुलेगी। कभी-कभी क्या होता है यहाँ पर आपका चैनल शो नहीं होता है। जब नहीं होता है शो तब आप जो है देखिए इस प्रकार से कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने स्पीड जो है वो टू एक्स कर रखी है, क्योंकि कोई नहीं, आप अपनी विंडोज़ को रिफ़्रेश कर लीजिएगा। अगर आप अपनी विंडोज़ को रिफ़्रेश नहीं करते हैं और या फिर आप इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए इस प्रकार से फिर आपका इंटरफेस जो है दिखाई देने लगेगा। जैसे आपका इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देता है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है। आ, सिंपली आपका जो चैनल है उसको थोड़ा सा कस्टमाइज़ करना है। तो आप यहाँ पर चैनल कस्टम पे करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है दिखाई देगा। कहने का मतलब है स्टूडियो का जो स्टूडियो है यूट्यूब का वो खुल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले प्रोफाइल पिक आ रहा है। प्रोफाइल पिक को मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा था, तो पहले मैंने इसे रिमूव किया। अब मैं इसे आपको अपलोड करके दिखाता हूँ। देखिए ये जो पब्लिक कर दिया, मतलब मैंने जिसको पहले लगा रखा था पिक को उसे मैंने रिमूव कर दिया है। तो मैंने ऑलरेडी पिक्स को बना के रखा है। और पिक की साइज़ की अगर बात करें हम तो यहाँ पर 98 गुणा नाइन्टी एट पिक्सल्स का जो है साइज़ मैंडेटरी है, मतलब उस पर करेंगे तो अच्छा रहेगा। लेकिन मैंने यहाँ पर इसको ऑलरेडी 250 गुणा 250 कर रखा है, तो ये आराम से लोगो वगैरह पर भी और वहाँ पर एडजस्ट हो जाता है, तो आप इसे कर सकते हैं। अब आप जैसे इसे पब्लिक करते हैं तो जैसे कि ये रिमूव हो गया था वो जो है दोबारा से लग जाएगा। अब बात आती है बैनर की, तो बैनर भी आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। बैनर का सीधा मतलब है, देखिए मैं आपको थोड़ा सा दिखा दूं पहले कि अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं तो कुछ भी चीज़ नहीं थी। अगर आप बैनर लगा देते हैं तो वहाँ पर आपका जो है एक अच्छा लुक आने लगेगा। तो मैंने बैनर पहले से ही बना रखा है। अगर आपको नहीं पता है बैनर वगैरह कैसे बनते हैं तो आई बटन में लिंक है, आप जाके विजिट कर सकते हैं वीडियोज़ के लिए। दूसरा है कि आप देखिए, देखिए व्यूअर्स ऑन टीवी और व्यूअर्स ऑन डेस्कटॉप और व्यूअर्स ऑन डिवाइसेस, मतलब मोबाइल्स के लिए और डेस्कटॉप के लिए और टीवीज़ के लिए ये जो है दिखाई दे रहा है। अब आपको मैं बता दूं, यहाँ पर आपको ये चीज़ बहुत ही क्लियरली समझनी होगी कि आपका जो डिवाइस है, मतलब जैसे मोबाइल है, उस पर ये जो आपका जो बैनर है वो पूरी तरह से दिखाई नहीं देगा। तो इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि मोबाइल पर भी हमारा बैनर पूरा दिखाई देना चाहिए तो आपको कुछ कस्टम करना होगा, मतलब आपको जो बैनर है वो इतना छोटा करके बनाना होगा ताकि दिख जाए। देखिए अभी मैंने जो सिलेक्ट कर रखा है ये अब बेसिकली दिखाई देगा टीवी पर, तो मैं आपको थोड़ा नीचे करके दिखाता हूँ ऐसे। हम्म, चलिए देखिए, अगर मैं इसको अब देख रहे होंगे आप, बड़ा सा जो मतलब ये जो है ये एरिया है, ये जो एरिया है वो दिखाई देगा डेस्कटॉप पर, मतलब आपका जो कंप्यूटर है उस पर दिखाई देगा। अभी मैंने जो सिलेक्ट किया है छोटा वाला एरिया, ये दिखाई देगा मोबाइल्स के ऊपर। तो आप समझ सकते हैं कि मैं क्या आपको बताना चाहता हूँ, यही एरिया आपको दिखाई देगा। तो चलिए मैंने डन किया और अब आप इसे पब्लिक कर देते हैं, तब आपका जो चैनल है उसका जो बैनर है वो आपको दिखाई देना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए सॉरी क्या हुआ, एक्चुअल में ये अभी जो है पब्लिक नहीं हो पाया ठीक से, तो इसलिए प्रॉब्लम्स आई। कोई नहीं, देखिए अब से आ जाएगा, फिर भी नहीं आया, क्या दिक्कत आ रही है, थोड़ा सा देखते हैं। दे, अरे सॉरी, ये अब जो है पब्लिक हुआ है जाकर यहाँ पर, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। अब अगर देखेंगे तो हो जाएगा। तो देखिए ये लग चुका है, तो अब भी इसी प्रकार से देख सकते हैं और ये आपको आसानी से मिल जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, देखिए आपने जो आपका लोगो है वो लगा लिया है और आपने अपना चैनल, चैनल का जो बैनर है वो उसे भी सेट कर लिया है। अब बात आती है आपकी ब्रांड की या फिर आपके वीडियोस पर कुछ वाटरमार्क दिखाई देना चाहिए। जैसे कि आपने कुछ यूट्यूबर्स पर देखा होगा कि जब उनकी वीडियोस प्ले होती है तो उसमें उनका जो लोगो है या वाटरमार्क है वो आता है। तो वाटरमार्क पर बेसिकली मुझे कुछ नहीं, जो लोगो है वही मैं अपलोड कर देता हूँ। और इस पर आपको जो अपलोड करने के लिए जो पिक चाहिए वो 150 गुणा 150 पिक्सल्स की होनी चाहिए, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है। तो मैंने एक सौ, दो सौ पचास गुणा दो सौ पचास को कर रखा है, तो मेरा इससे काम चल जाता है।
तो आपका भी चल जाएगा, तो आप इसे इस प्रकार से कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर करेंगे और जैसे ही आप इसको करते हैं पब्लिक तो आपका ये जो इंटरफेस है वो दिखाई देना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इसे देख सकते हैं। तो चलिए आपको यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहली चीज़ है कि आप एंड डिवाइस पे करते हैं तो और आपका जो वीडियोस है, लोगो है आपका, वो एंड में दिखाई देगा और आप एंड में और इंटरनल में जो भी आप करना चाहें वो कर सकते हैं। ये टाइमिंग पर डिपेंड करता है और कुछ नहीं। देखिए अब ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। ऑलमोस्ट आपका मैंने बताया कि चैनल जो है वो कंप्लीट है अब, लेकिन फिर भी आपको कुछ फीचर्स हैं उनके बारे में मैं बता देता हूँ। ये है लेआउट, और लेआउट की अगर हम बात करें तो क्या होता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि जो भी चैनल्स आपने देखे होंगे उनमें जब आप उनके चैनल्स पर विजिट करते हैं तो आपको एक पर्टिकुलर वीडियो है जो कि प्ले हो जाता है विदाउट सब्सक्राइब। तो आप यहाँ से उस वीडियोस को जो है ऐड कर सकते हैं। और एक होता है कि एक जब आप किसी का चैनल सब्सक्राइब कर लेते हैं तब आपको दूसरा वीडियो दिखाई देगा। तो यहाँ से आप दोनों वीडियोस को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप नीचे प्लेलिस्ट है, सेक्शन जोड़ सकते हैं और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। तो अब मैं आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियोस में दे चुका हूँ, जिससे आप अपने चैनल्स को अच्छे से कस्टमाइज़ कर पाएंगे। और दूसरी चीज़ है, यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन लिखना होता है अपने चैनल्स का। तो मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन जो है वो लिख रखा है, तो मैं उसे यहाँ पर लिखूँगा नहीं, केवल वहाँ पर पेस्ट करूँगा क्योंकि आपका जो टाइम है वो ज़्यादा वेस्ट ना हो इसलिए। तो देखिए यहाँ पर आपको जो है अपना डिस्क्रिप्शन है वो लिखना है और मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। तो जैसे कि आपका जो भी रिलेटेड चैनल है उसके रिलेटेड आप यहाँ पर लिख दीजिए कुछ भी जिसको आप लिखना चाहें। एक हज़ार वर्ड यहाँ पर लिख सकते हैं। ये आपके चैनल का यूआरएल है। यहाँ पर आपको एक नीचे ऑप्शन है ऐड लिंक का। यहाँ से आप किसी भी अपनी आपकी जो वेबसाइट है या फिर आपका यूट्यूब अकाउंट की जगह कोई दूसरा किसी चीज़ का अकाउंट है, जैसे फेसबुक अकाउंट हो सकता है, ट्विटर अकाउंट हो सकता है या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट है, उसकी लिंक आप यहाँ पर दे सकते हैं। और ये किस प्रकार से दिखाई देगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने youtube channel का इसी का जो है जो यूआरएल है उसे कॉपी कर देता हूँ और उसके बाद हम करते हैं इसे पब्लिक, और पब्लिक करने के बाद हम इसे देखेंगे कि किस प्रकार से ये इंटरफेस जो है दिखाई देगा। तो देखिए अभी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ थोड़ा सा और फिर आपको पता चल जाएगा कि ये क्या होता है। तो देखिए मैंने जैसे ही मैंने इसको रिफ्रेश किया है तो आपको एक अलग इंटरफेस जो है इसमें दिखाई देने लगेगा। देखिए आप जहाँ पर मेरा कर्सर है उसे देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये इंटरफेस है और आपको दिखाई देगा। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, दोबारा से मैं लौट कर दोबारा से अपने YouTube channel पर आ चुका हूँ। तो इस प्रकार से आप जो है कर सकते हैं चैनल पर जीमेल को किस प्रकार से ऐड करते हैं। तो देखिए जीमेल को ऐड करने का एक रीज़न होता है, जैसे आप अपने YouTube channel पर जीमेल को ऐड कर देते हैं तो कोई भी आपसे कांटेक्ट करना चाहता है तो वो कर सकता है। देखिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा दिखा दूँ, अभी आपको केवल सिंगल लिंक के नीचे फेसबुक लिखा दे रहा है, मतलब लिखा हुआ, जो कि हमने अभी अपने YouTube channel का लिंक दिया था, वही एक्चुअल में फेसबुक है।
तो अगर आप अपना जीमेल अकाउंट जोड़ देते हैं तो क्या होता है, कोई भी आपसे कांटेक्ट कर सकता है उस जीमेल अकाउंट से जो कि आपका है। लेकिन मैं यहाँ आपको बता दूँ, आपका जो भी जीमेल अकाउंट आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो अपनी ऑफिशियल चैनल जिसके लिए आपने चैनल बनाया है उस जीमेल अकाउंट को कभी भी यहाँ पर ऐड ना करें, क्योंकि थोड़ा सिक्योरिटी रीज़न होता है उससे। मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ इसलिए ऐड कर दिया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कि आपको जो जीमेल अकाउंट है वो यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। देखिए व्यू, व्यू आपको जीमेल लिखा हुआ मिल रहा है यहाँ पर। तो जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया ये आपको दिखाई देने लगा। अगर आप किसी दूसरे चैनल का देखते हैं तो हो सकता है आपको कैप्चा वगैरह फिल कराना कभी-कभी पड़ जाता है। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। और ये आपका जो चैनल है वो अब कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको देखना है कि यूट्यूब चैनल्स पर वीडियो कैसे अपलोड करते हैं तो आई बटन में लिंक है, साथ ही साथ आपको डिस्प्ले पर जो वीडियो का थंबनेल है वो दिखाई दे रहा है। आप इस वीडियोस को विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं प्रॉपर किस प्रकार से वीडियोस को जो है अपलोड करते हैं यूट्यूब चैनल्स के ऊपर। और को अनलिस्टेड था, मैं इसको पब्लिक करता हूँ। पब्लिक करने का रीज़न है क्योंकि ये जो इंटरफेस है वो भी आपके वीडियो को, मतलब जो आपका चैनल है उसके डेस्कटॉप पे कुछ भी दिखाई नहीं देगा, मतलब आपका जो होम पेज है उस पर। देखिए अगर मैं इसको रीस्टार्ट करता हूँ, विंडोज़ को रिफ़्रेश करता हूँ, फिर आपको ये सारी चीज़ें हैं वो दिखाई देने लगेंगी। देखिए अब फिर से आपको जो विंडोज़ पे जो वीडियो है वो दिखाई देने लगा है। देखिए होम पर भी वीडियो दिखाई दे रहा है, जैसे कि मैंने इसे डेमो वीडियो के नाम से सेव कर रखा है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे youtube channel को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।